यहिरों की बुद्धी बारा बजे की बात खुलती है यह निन्दनी है अब्यक्तिसेश के ऊपर ठीक है पूरे विरहदरे के समाज के ऊपर इसका बहुत बुरा प्रभा पड़ा तो उन प्रकास राजभर तलब कर लिए जाएंगे और उनको नियाले में हाजिर होके जबानत करना पड़ेगा और बिना यहां आए उनका कल्यार नहीं होने वाला है यह बहुत ही गलत और निंदनी कृत्य है और इससे यादो समाज के लोग बहुत आहात हुए हैं और दुखित भी हैं इस तरह के कृत्यों से राजनीत इतनी नीचे अस्तर की राजनीत नहीं होनी चाहिए और इनको तो सजा मिलनी ही चाहिए नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है प्रमोद गुप्ता और आप देख रहे हैं जे भारतियूज अभी हम जौनपुर के दिवानी नयायले के परिशर में हैं और हमारे साथ ओम प्रकास पाल हैं आपको बता दे कि ओम प्रकास राजभर की अब मुश्किले पढ़ती जा रहे हैं क्योंकि ओम प्रकास राजभर पर अब दिवानी नयायले में वाद भी दर्ज हो चुका है हमारे साथ सिर्कुमार यादव के वकील हैं जिन्होंने दर्ज कराया है बहुत स्वागत है सर विशेश पर यादव जात पर एक विवादित बयान दिया कि अहिर की बुद्धी 12 बजे खुलती है जिसको सुनकर हमारा क्लाइंट सिर्कुमार यादव वा उनकी समाज के अनलोग बहुत आहत हुए आये मेरे पास और मुझसे जानना चाहें कि इनके कृत्ति से कोई अपर नित करता है उसके विरुद्ध धारा पांसों का अपराद बनता है और उसके कहने पर मैंने अमलेंपी कोड में स्रीवों प्रकास राजबर के खिलाप परिवाद दाखिल किया जो मेंस्टेट साहब दर्ज कर बयान के लिए दिनांक 23 नव 23 तारिक नियत किया अगर इसमें क प्रकास राजबर कर लिए जाएंगे और उनको न्याले में हाजिर होके जबानत करना पड़ेगा और बीना यहां आए उनका कल्यार नहीं होने वाला है जोन पूलाएंगे बिल्कुल बुलाएंगे किसी जाद और ब्यक्ति विसेश नहीं है ये समाज विसेश पर इनोंने आपति जने टिप पड़ी किया है इसका बहुत बुरा प्रभा पड़ा इसलिए जो है शिवकुमार यादो जो है निभापूर निवासी हैं मुगराबास आपूर ठाने के रहने वाले हैं वो आए और अपना दुख ब्यक्ति यह हुआ कि आपके मुकर्मा किया जाएगा भाई आईए इसे समाज में लोग आ जादो समाज के लोग बहुत आहात हुए हैं और दुखित भी हैं इस तरह के कृत्तेयों से राजनीत इतनी नीचे अस्तर की राजनीत नहीं होनी चाहिए और इनको तो सजा मिलनी ही चाहिए इस तरह के वक्तब्रसे इन लोग नेता है तो अपनी भासापस के समाज के लिए पड़ी करना यह बहुत ही घातक है समाज के लिए और उम्प्रकास राजभर को निश्चीती सजा होनी चाहिए अभी जैसे कि सुकुमार के वकील ने भी बताया कि उम्प्रकास राजभर को जौनपूर में आना ही पड़ेगा प्रमोद गुपताज जे भारत जौनपूर झाल